गोर्खा हित्थ सर्वो परी सब्सक्राइब करें और गोर्खा अवाज को मजबूत बनाएं 38 नमबर समस्टी लाबा लिंक से अंतरगोत कागे पवक गोर्खा जन्मोकती मोर्चा बीमल खेमा को सांगटनीक सभा भुत्पूर्व सभासद सीपी ओडियाल को दिक्ष्तामा संपन बयो वहां हरूले समस्त कारकार्णी और सभामा उपस्तित बयो को सदस्ति हरूले भाका पार्टी अध्यक्ष बीमल गुरू को निर्णालाई स्वागत गर्दई समर्तन जनाय कछा जुन प्रकार को राजनेतिक परिस्थिदी छा अनि गोर्खा जातिको भविश्य सम्मन्दी जुन एउटा भयावस्थितिको स्रिजिना भयको छा तेसलाई मद्य नजर राखते गोर्खा जरमुक्ति मुर्चा का मानानिय अध्यक्ष मोदेया सस्थापक गोर्खा जरमुक्ति मुर्चा जुओ दारजिलिंग पहार मत्तै नवायर भारत बर्श मत्तै नवायर विश्वका गोर्खार को मानस पतलमा एउटा गोर्खा जातिको उन्मुक्तिको संगर्षमा निरंतर ख़दी रहने ब्यक्तित्त अनुँँँचा उहां को दिशा नियुदेश मा आमी आज़ आमरो गर्खाचर मुक्ति मुर्चा पाटी को सांगठनिक गतिविदिलाई अगारी बड़ाउने क्रम मा 38 नमर समस्टी अंतरगत कागे को पबख वस्तिमा उपस्तित भयकाच हों रह आमी ले आमरो एक्सो बर्षा भन्दापनी लामू गर्खालेन को मुद्दालाई सिरो पर गर्दै यो त्रिरंगा जंडा अध्यक्ष मोदय को नेत्रित्तमा द्वेर्जा साथ साल मा गठन भाई देखी एता निरंतर रूप मा योटाई मत्या लग्षा गर्खालेनलाई लिए रा समगर्शक गर्दै गरेको हो औनी 2009 साल मा भारत्य जंता पाटी ले केई गर्षा किनकी यो मशीना राज्य गठन गरने पाटी हो भने रा अध्यक्ष मोदय ले भारत्य जंता पाटी सगा एलाइन्स गरेको थियो 2009 साल मा तेस्ताई भयो NDA को सरकार होना सके न दिल्ली मा रा 14 साल मा फेरी हामरो मनोबल यथावत राखताई यह पाटी मा थी हामिले विश्वास सांचे रा 2014 साल मा एसेस आलवली आलाई पनी परदा हामिले यो देश को संचद मा पढ़ाईं तेस प कुनी इपनी प्रकार को आमरो गोर्खा जाती को भविश्य मा थी चिन्ता भारत सरकार ले गरे ना 2017 साल मा एउटा जना आंदोलन भयो जना आंदोलन मा पनी हामिले आशा गरेगा थी हूं कि विजेपी सरकार ले केई ने केई सुनवाई गर्षा तरह हामिनी अन्यायर अत्य चार को सिकार भयो आमरा 13 जना राजुभाईयरू 100 भायर गोए अनि हामरा 1000 राजुभाईयरू व विज सम्वन यो पाहार मा यो जन्गल राज यस्तो भयो प्रजातांत्रिक देश को विश्वको सवयो नठ्षन प्रजातांत्रिक मुलुक मा विमल गुरूं को नाम सम्मा उचान करने हामिलाई अधिकार दिये ना हामिले जन्दालाई जन्दा आज आज हमिले फरफ़ण प्रत्य घर भीत्र लुगार राखने पनी श्थिति आयो और अनि यस्तो श्थिति मा उहां को युटा प्रमुक दायत्तो थियो गुर्खा जातीलाई बचाओने और मुल मुद्दा लाई यथावत राखने जुन मुल मुद्दालाई अच्छून राखताई यथावत गर्खालेन को मुद्ध मेरो जन मसिद्धा हदिकार हो और हमरो मुल मुद्धा हो गर्खाँ जन मुक्ति मुर्था पाठी को मुल मुद्धा हो यह link बती में पशेज चरविके बDas सी रो तेस कारण ले करदा हामी गोर्खा जरमुक्ती मोर्चा पाठी अध्यक्ष लगायत सम्पूर्ण भोमिकत अमरा दाजिवायर लाई खुल्ला हिर्दयले आपनु जन मथलो आपनु मास्त्री भोमिमा स्वाधात गरदा सुंग। किला मन देखी एनोस यह उटा छोरा एक दिन घार बड़ा बाईर दान शावने तियो आम भावलाई कती सार पर शा पर यत्रो जाजिवायरू आज तिन सार तिन बसे देखी बाईर विस्थापित जीवन बिताई रहेका शन। अनि घार बार संपूल्ण रूप मा कुणकी भाईर रहेको छा अन्यय अतिचार भाईर रहेको छा अनि तेती मत्या नवायर आपनो जनमदी ने बावु आमा सम्मल आई पनी वायर ले दागबती दिन पाये ना मट्टी दिन पाये ना इस्तो धिशन आस्थाता साथ चाई अनि यो भारत को गनतंत्रमा भायेको ठेना अला तेस्ती अन्यय अर अतिचार खापे रहे यो गोर्खात जुर जनमुक्ती मोर्चा विमल पन्थी रूप वाशे को आज सम्मन और अवादेखी उसो आमी शक्रिय भाये रहे पाया को राजनीती मा अगारी आउने शां स्रीम माँ संगा हामरो पूर्ण वरुषाचा कीरमने वानले जो मुखले बोले को हुँँचा त्यो पूरा गरने वानको उटा कमिटमेंट सदाइबह आविले देहे गटों स्यक्रिय वानलाई विश्वास गरे रहे वानलाई शिरोपर गर रहे बसने संपूर्ण जर्दारू अगारी आऊनोस स्रीमान विम्माल गुरूंगुगु जी को नेत्रित्या माहि आऊने दिन माई 21 मामुता बेनर जी को पाटी लाई समर्थन गरने भने रहाले भनेको छा यो समर्थन हो तरा हम्रो मुल मुद्दा गरखा लेन रा हम्रो झंदा यथावा त्राण छा श्रीमान विमल गुरुंग जीको नेत्रित्वा धिनमाई रहने छा अनी समर्थन ता हमी ले एंडिया लाए पनी गोरे का थियों जासले हमरो काम गर दाई ना जासले हमी ते रोद गर्षों समयमा ते पनी स्थिति आगनो सक्था तर अई लेको घरीमा हमी ले योजुन त्रि समष्ठी को प्रेशिडेंट सेकरेटरी संपुर्ण जाधी बनी समस्थिका कमीटाए का सदस्यारुनुंच लगाया संपुर्ण जन ता गोते हमाट आट हारदिक स्वागत गर दसुंग जय गोरुखा जय बीमल जय गोर्खा लेने डो़ कि सब्सक्राइब करें और गोर्खा आवाज को मजबूत बनाएं